जय माता दी दोस्तों, आज मैं शिवलिंग पर बिल्व पत्र, जिसको कि bel patra भी कहा जाता है, उसको चढ़ाने के महत्व और फायदे के बारे में बताऊंगी। bel patra के बिना भगवान शिव जी की पूजा अधूरी मानी जाती है। bel patra भगवान को बेहद प्रिय है। इसे चढ़ाने से वह बेहद प्रसन्न हो जाते हैं। इससे दरिद्रता दूर होती है और धन धान्य में वृद्धि होती है। जो महिलाएं भगवान शिव को बिल्व पत्र चढ़ाती हैं, उन्हें अखंड सौभाग्यवती होने का आशीर्वाद प्राप्त होता है। अगर आपकी मनोकामना है तो आप bel patra पर चंदन से राम राम लिखकर भोले बाबा पर अर्पित कर सकते हैं। bel patra चढ़ाते वक्त हमेशा ध्यान रखें कि वो कहीं से भी कटा फटा ना हो, खंडित ना हो। bel patra कभी बासी या पुराना नहीं होना, नहीं होता है। आप उसको धोकर वापस अर्पण कर सकते हैं। अगर आप bel patra तोड़ते हैं तो हमेशा ध्यान रखें कि वह तिथि चतुर्थी नवमी ना हो। शिवरात्रि, अमावस्या या फिर सोमवार को भी कभी bel patra नहीं तोड़ना चाहिए। bel patra चढ़ाने का भी तरीका होता है, तो आप हमेशा ध्यान रखें कि पहले उसको अच्छे साफ पानी से धो लें, फिर गंगा जल है तो एक बार उसको उससे भी धोकर साफ कर लें और फिर अर्पण करें। अर्पण करते समय उसका चिकना हिस्सा जो होता है वह शिवलिंग को चढ़ाया जाता है। मतलब आप जो पत्र पकड़ेंगे वो आप उल्टा कर कर शिवलिंग के ऊपर चढ़ाते हैं। bel patra तीन पत्तियों को मिलाकर बनाया जाता है, तो अगर एक भी पत्ता खंडित है तो वो bel patra नहीं चढ़ता है। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी आप कमेंट में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। फिर नई जानकारी के साथ नए वीडियो के साथ मिलती हूँ। तब तक के लिए जय माता दी दोस्तों।